हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों यहाँ पे जो Tower Home Theater देख रहे हैं, इसका जो वायरिंग है पूरा टूटा हुआ है, तो इसका कंप्लीट वायरिंग हम आपको करके दिखाएंगे। तो ये जो Tower Home Theater है ये आजकल बहुत ही मार्केट में पॉपुलर है, जो कि चीप प्राइस में आपको मिल जाता है। तो कुछ इस प्रकार का मिलता है और ये बहुत ही पुराना होम थिएटर है। तो इसका जो ये फ्रंट का है और ये बैक का है, ठीक है। तो फ्रंट का जो प्लास्टिक का पैनल होता है वो हमारा बिल्कुल से टूट चुका है, इसमें सिर्फ वायर लगा हुआ है। और यहाँ पे दो स्पीकर है जो कि वो भी ख़राब हो चुका है, ठीक है। और इसके बैक साइड में अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर जो है एक फाइव इंच का जो हमारा सब वूफर लगा हुआ है और बाकी यहाँ पे हमारा वायर आया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम देखें इसके बैक साइड में तो यहाँ पे टू पॉइंट वन का जो है हमारा होम थिएटर बोर्ड यहाँ पे लगाया गया है। और यहाँ पे फोर आर सी ए सॉकेट भी लगाया गया है, जो कि यहाँ पे एक साइड से लेफ्ट राइट ऑडियो इनपुट होता है और यहाँ पे ऑडियो आउटपुट भी होता है। और बाकी अगर नीचे साइड देखें तो यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है और उसके ऊपर जस्ट यहाँ पे एक बारह जीरो बारह दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, जो कि ट्रांसफार्मर का कनेक्शन यहाँ पे ऑलरेडी किया गया है। और बोर्ड आप इसमें देख सकते हो कि किस प्रकार का जी ये बोर्ड यूज किया गया है। अगर इसके ऊपर जो वायरिंग का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको देख सकते हैं। तो आइए इसको किस प्रकार से वायरिंग करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे जो ये Tower Home Theater है इसका कंप्लीट वायरिंग किस प्रकार से होता है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं इसमें स्पीकर को चेंज करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो स्पीकर है ये बिल्कुल ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे पहले मैं स्पीकर को चेंज कर लेता हूँ। आइए हम इस पहले वाले स्पीकर को यहाँ से निकाल लेते हैं, उसके बाद नए वाले स्पीकर को लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे स्क्रू स्पीकर का निकाल लिया है। उसके बाद पुराने वाले स्पीकर को हम यहाँ से निकाल लेंगे। यहाँ पे बिल्कुल ख़राब स्पीकर हो चुका है, तो यहाँ पे हम इसको हटा लेंगे। और यहाँ से जो वायर इसका गया हुआ है तो वायर को हम दूसरा चेंज कर लेंगे, इस प्रकार से निकाल लेंगे इसको। इसमें ग्लू गन से जो इसको होल को पैक किया रहता है, यहाँ पे ये जो होल है यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो होल को जो है ग्लू गन से यहाँ पे चिपकाया हुआ रहता है। बाकी यहाँ पे जो ये दोनों वायर है हमारा स्पीकर का है, तो इसको अगर हम देखते हैं कि यहाँ पे स्पीकर का वायर हमारा आगे पहुँचता है तो हम इसी स्पीकर को वायर को जोड़ देंगे, नहीं तो दूसरा वायर हम लगा देंगे।
तो यहाँ पे दोनों वायर आ जाता है। तो आइए यहाँ पे जो हम दोनों वायर में स्पीकर का कनेक्शन कर देते हैं। यहाँ पे मैंने एक स्पीकर का यहाँ पे कनेक्शन कर दिया है। उसके बाद दूसरे वाले स्पीकर में मैं वायर को कनेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे दोनों को कनेक्ट करने के बाद आपको जो है ग्लू गन से यहाँ पे इसको फिर से पैक कर देना है, लेकिन मैं यहाँ पे नहीं करूँगा, पीछे से बैक साइड से कर दूंगा। तब तक इसको जो है मैं यहाँ से स्पीकर को स्क्रू से टाइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे स्पीकर का कनेक्शन हो चुका है। इसके बैक साइड में अगर देखें तो ये जो हमारा स्पीकर का जो मैग्नेट होता है उसी से ये हमारा टाइट हो चुका है। तो स्पीकर का वायर हमारा यहाँ से खिंचाने का कोई चांस नहीं है, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल स्पीकर के मैग्नेट से कवर हो चुका है और आप चाहे तो यहाँ पे ग्लू गन से भी इसको ब्लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पे हो चुका है। तो स्पीकर का जो वायर हमारा ये वाला आ जाता है, जो कि येलो और ग्रीन है और ग्रे और व्हाइट है ये वाला। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपको कौन सा स्पीकर का है। फिर भी मैं आपको एक बार बता दूं कि यहाँ पे जो स्पीकर का वायर है दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है ये टाई को यहाँ पे काटने के बाद पता चलेगा, क्योंकि उसी कलर का जो है और वायर हमारा अंदर से आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो अगर हम इसको देखते हैं तो ये वाला वायर और ये वाला वायर दोनों साथ में आया हुआ है। तो इस दोनों को एक साथ हम गांठ बांध लेंगे ताकि हमें याद रहेगा कि ये हमारा स्पीकर का वायर है, ठीक है। तो ये मैंने साइड कर लिया। उसके बाद इसमें जो ये वाला मोटा वाला वायर आता है ये हमारा सबवूफर का आता है, ठीक है। तो इसको भी हम साइड कर लेते हैं और इसके साथ पैक इसको कर देते हैं ताकि ये हमारा स्पीकर का हो जाएगा, जो कि सबवूफर का है और हमारा सैटेलाइट स्पीकर का है। और बाकी यहाँ पे हमारा जो है दो वायर है, फिर तीन वायर है, उसके बाद ये हमारा एक मोटा वायर है और एक यहाँ पे ये टेन कलर का वायर है, ठीक है। तो आइए आगे जो है इसका पैनल हम कनेक्शन करते हैं। जो इसका फ्रंट पे यहाँ पे ये वायर आता है, यहाँ वायर आता है, तो इसका कनेक्शन जो है हम ऑडियो मॉड्यूल के साथ करेंगे और पोटेंशियोमीटर के साथ इसका कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ये छः कलर का जो वायर है इसको हम लेंगे। तो तीन कलर जो है हमारा वो वॉल्यूम के लिए हो जाता है और तीन हमारा बेस कंट्रोल के लिए हो जाता है। तो आइए इसमें हम किस प्रकार से वॉल्यूम और बेस कंट्रोल के लिए जो पोटेंशियोमीटर लगेगा उसका कनेक्शन करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम के लिए मैं यूज करूँगा ये डुअल चैनल का ये पोटेंशियोमीटर है, जो कि हमारा यहाँ पे सौ के का है। आप यहाँ पे फोर्टी सेवन के का भी जो है यूज कर सकते हो।
तो यहाँ पे किस प्रकार से इसका कनेक्शन करना है, तो इसका जो तीन नंबर का जो पिन होता है उसको एक साथ हम ग्राउंड कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे ये तीन नंबर का जो पिन है दोनों को एक साथ शॉर्ट करके मैं इसको सोल्ड कर लूँगा। यहाँ पे मैंने दोनों को एक साथ जो है एक कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पे बचा हमारा ये फर्स्ट दो पिन और बीच वाला हमारा दो पिन। तो यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम का जो वायर अगर हम लेके चलते हैं तो ये जो हमारा ब्लैक है, ब्राउन है और रेड है, तो उसको हम इसके मिडिल वाले में कनेक्शन करेंगे जो कि बीच वाला पिन है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो तीन वायर हम इसको मान लेते हैं वॉल्यूम के लिए, जो कि ऑडियो इनपुट होगा होम थिएटर के बोर्ड पे, बीच वाले को हम साइड कर लेते हैं और ये हमारा रेड और ब्लैक हम इसको लेफ्ट राइट मेन मान लेते हैं। तो इसका जो कनेक्शन होगा इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले में कनेक्शन होगा। रेड और ब्लैक को यहाँ पे मैं कनेक्शन कर दूंगा इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन में, आगे और पीछे, ठीक है। और इस वायर का जो बीच वाला हमारा वायर है उसको ग्राउंड में कनेक्शन कर देंगे यहाँ पे। तो ये ग्राउंड का वायर हमारा हो जाता है, ये हो चुका है। आप यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। उसके बाद यहाँ पे दो पिन बचा हुआ है, ये फर्स्ट वाला और ये आगे का फर्स्ट वाला, ठीक है। तो उसमें मैं यहाँ पे ऑडियो पैनल में जो ऑडियो आउटपुट होता है उसके लिए यहाँ पे एक छोटा सा कनेक्टर दिया रहता है जिसमें मैं इसको यूज करने वाला हूँ। तो फिर से हम इसको जो है बीच वाला वायर को हम इसको साइड में कर लेते हैं और यहाँ पे बचा हमारा रेड और ब्लैक, तो इसको मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दूंगा। जिस प्रकार से मैंने मिडिल वाला में किया था उसी प्रकार से यहाँ पे जो खाली पिन बचा हुआ है उसमें मैं इसका कनेक्शन कर दूंगा। यहाँ पे ये हो चुका है। उसके बाद ये ऊपर का जो हमारा बचा हुआ है एक पिन उसमें मैं इसका कनेक्शन कर दूंगा। यहाँ पे हो चुका है फर्स्ट वाला पिन में। और इस कनेक्टर का जो बीच वाला वायर बचा है जो कि ब्राउन कलर का है, तो उसको भी मैं यहाँ पे जो है इस वॉल्यूम के ग्राउंड वाले पे मैं कनेक्शन कर दूंगा, जहाँ पे मैंने तीसरा नंबर पिन को दोनों के एक साथ ग्राउंड किया था। तो ये हो चुका है। आपको ये हमेशा याद रखना होगा कि पोटेंशियोमीटर में मैंने कौन सा कलर का वायर यूज किया था, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान रखें, ब्राउन, रेड और ब्लैक वाला आप पोटेंशियोमीटर का जो मेन वॉल्यूम होता है उसमें यूज किया था। उसके बाद ये हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे ये बचा ऑरेंज कलर और येलो और ग्रीन कलर, इसमें भी तीन वायर है। इसको मैं बेस कंट्रोल के लिए मैं यूज करने वाला हूँ। यहाँ पे भी ये सौ के का है, आप यहाँ पे देख लें, ये भी सौ के का है। तो इसको मैं कनेक्शन कैसे करूँगा, जो तीसरा नंबर पिन है उसको मैं ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दूंगा यहाँ पे। उसके बाद आता है येलो, तो येलो को हम बीच वाले में कनेक्शन कर देंगे। उसके बाद आता है ऑरेंज, तो ऑरेंज को फर्स्ट वाले में हम कनेक्शन कर देंगे।
आइए यहाँ पे थोड़ा हम इसको डिटेल्स में बताते हैं कि ये जो हमारा पोटेंशियोमीटर किस प्रकार से काम करता है। तो ये जो पहला नंबर पिन है वो हमारा लो पास फिल्टर जो पैंतालीस अंठावन का लगा होता है वहाँ से आउटपुट होता है, जो कि लो पास फिल्टर होता है, मोनो होता है, और यहाँ पे इनपुट होता है ऑरेंज वायर के जरिए, और येलो वायर के जरिए यहाँ से आउटपुट होता है जो कि आईसी के एक नंबर पिन पे जाता है, जिससे आप सब ऊपर को कंट्रोल करते हो, और ये तो ग्राउंड के साथ जुड़ जाता है। तो ये हमारा कुछ इस प्रकार से काम करता है, ठीक है। तो ये भी हो चुका है इसमें। उसके बाद हम कनेक्शन करने वाले हैं इसमें ऑडियो पैनल का। तो ऑडियो पैनल का कनेक्शन हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो यहाँ पे रहा मेरा ऑडियो मॉड्यूल, तो इसमें सप्लाई का कनेक्शन करेंगे, ऑडियो इनपुट का करेंगे और ऑडियो आउटपुट का कनेक्शन करेंगे। तो इसमें सप्लाई के लिए दोस्तों यहाँ पे ये दो वायर हमारा आया हुआ है जो कि ग्रीन और येलो कलर का है, तो इसको मैं सप्लाई के लिए यूज कर लेता हूँ। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे जो है ग्रीन और येलो वायर ही होगा, कोई दूसरा भी कलर हो, बस दो वायर आपको लेना है। और यहाँ पे जो रेड कलर का जो यहाँ पे जैक लगा हुआ है उस पर हम इसका कनेक्शन कर देंगे। तो ऊपर में हमारा जो है ऊपर पाँच वोल्ट और नीचे इसका जीएनडी है, तो जो पाँच वोल्ट होगा उसमें हम इसका येलो कलर का जो वायर है उसका कनेक्शन कर देंगे, और जो हमारा जीएनडी है उसमें हम ग्रीन का कनेक्शन कर देंगे। तो इससे हमारा पाँच वोल्ट का सप्लाई इसमें मिल जाता है। इस प्रकार से जो इसका कनेक्शन कर देना है, यहाँ पे हो चुका है। उसके बाद ऑडियो जो आउटपुट यहाँ से करेगा तो इस पोटेंशियोमीटर में जो हमारा जो वॉल्यूम लगाया मैंने यहाँ से इनपुट हो जाएगा। लेकिन मैंने आपको शुरू में दिखाया था जो इसका बैक वाला पैनल है उसमें ऑडियो इनपुट का भी ऑप्शन होता है, ठीक है। तो उस वायर के लिए मैं यहाँ से जो है ये तीन वायर यूज कर लूँगा। ये तीन वायर जो है इसको मैं यूज कर लूँगा। ये तीन वायर ले लिया मैंने। और यहाँ पे जो है हमारा ऑक्स इनपुट के लिए जो यहाँ पे दिया रहता है option are in, left in और जीएनडी, तो यहाँ पे इसका हम कनेक्शन कर देंगे। तो ये जो वायर है ये इसमें चार वायर है, तो एक वायर को मैं खाली छोड़ दूंगा और यहाँ पे तीन वायर है तो बीच वाले को मैं ग्राउंड कर दूंगा, बाकी दोनों को लेफ्ट राइट कर दूंगा ताकि बैक साइड में जो मैं कनेक्शन करने में आसानी हो। तो यहाँ पे हम कनेक्शन कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीनों वायर को इस ऑडियो इनपुट के जगह पर मैंने कर दिया है और यहाँ पे ये वायर खाली बच गया और ये वायर हमारा खाली बच गया, ठीक है। तो आइए इसको भी हम यूज कर लेते हैं। तो इसको मैं क्या करूँगा, ये जो मोटा वाला वायर है इसको मैं इस यूएसबी के बॉडी पे कनेक्ट कर दूंगा यहाँ पे।
यहाँ पे बॉडी पे मैंने कनेक्शन कर दिया है। उसके बाद ये जो ब्लू वाला वायर बचा वो हम एफएम के लिए यहाँ पे हम कनेक्ट कर देंगे। आप इसमें एफएम का एंटीना के लिए कनेक्ट कर भी सकते हो, चाहे नहीं भी कर सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर है, क्योंकि एफएम आजकल कोई भी यूज नहीं करता है। तो यहाँ पे जो ब्लू वायर मोटा वाला है उसको मैंने बॉडी से कनेक्ट कर दिया है ताकि मैं ग्राउंड के साथ कनेक्ट करूँ तो हमिंग हमारा कम हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आगे का जो है हमारा सभी कनेक्शन हो चुका है। मैं किसी तरीका से इसको यहाँ पे फिट कर दूंगा और पोटेंशियोमीटर को किसी प्रकार से कर दूंगा। फिलहाल ये इसका वायरिंग यहाँ पे जो है ऑलरेडी हो चुका है। अब चलते हैं इसके बैक साइड में और कनेक्शन करते हैं बोर्ड के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बैक साइड से एक बार आपको दिखा दूं कि यहाँ पे जो ये ट्रांसफार्मर है उसमें तीन वायर आता है, जो कि बारह जीरो बारह का यहाँ पे सप्लाई आता है। मैं आपको एक बार हटा कर दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं उसके बाद मैं फिर से आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ। तो ये जो ट्रांसफार्मर से तीन वायर आता है तो यहाँ पे बारह जीरो बारह का यहाँ पे ये कनेक्शन होता है। यहाँ पे ये वाला बीच वाला ग्राउंड है, बाकी ये दोनों हमारा बारह और बारह आता है, ठीक है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि बीच वाला हमारा ग्राउंड ही है, आप इसको फाइंड कर ले। यहाँ पे जो मेन कैपेसिटर होता है उसमें उसको सीरीज में लगा होता है, तो यहाँ पे ये ग्राउंड करके इसमें दिया हुआ रहता है, ठीक है। किसी किसी में जो ग्राउंड होता है हमारा साइड में होता है, बाकी बारह और बारह साइड में होता है। मैं जब वो बोर्ड आएगा मैं आपको दिखा दूंगा। तो बहुत लोग उसका उल्टा भी कनेक्शन कर लेते हैं, जिसका वजह से ट्रांसफार्मर जो है काफ़ी हीट होने लगता है और डायोड भी हीट होने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बारह का कर दिया, उसके बाद ये जीरो का कर दूंगा और फिर से मैं यहाँ पे बारह का कर दूंगा। तो ये बारह जीरो बारह का यहाँ पे कनेक्शन हो चुका है। और यहाँ पे इस बोर्ड में अठहत्तर जीरो पाँच भी लगा हुआ है, तो आपको पाँच वोल्ट यहीं से मिलेगा। किसी किसी में नहीं रहता है तो अलग से लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे तीन आईसी लगे हुए हैं, तो ये दोनों हमारा सैटेलाइट के लिए है, बाकी ये जो हमारा सब वूफर के लिए लगाया जाता है। तो आइए हम इसका अब कनेक्शन करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा बता दूं कि यहाँ पे जो जैक लगा हुआ है, तो ये वाला जो सी एन फाइव जो है हमारा ऑडियो आउटपुट के लिए, जो कि स्पीकर में लगेगा, सैटेलाइट के स्पीकर में। यहाँ पे सी एन फोर है, तो ये हमारा होगा ऑडियो इनपुट का, जो मैंने पोटेंशियोमीटर लगाया था मेन वॉल्यूम के लिए, जिसका वायर था हमारा ब्लैक, ब्राउन और रेड, ठीक है। इसका इनपुट यहाँ पे आएगा, जो कि वॉल्यूम से कंट्रोल होकर यहाँ पे आएगा। उसके जस्ट बगल में सी एन थ्री है, तो यहाँ पे तीन पिन आता है, तो ये हमारा पोटेंशियोमीटर को कंट्रोल करने के लिए है। और जस्ट इसके बगल में सी एन सिक्स है, ये हमारा पाँच वोल्ट आउटपुट के लिए यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा जैक है, ये हमारा सब वूफर कंट्रोल के लिए है, और ये तो ट्रांसफार्मर का ऑलरेडी हो चुका है। तो आइए इसके बैक साइड में हम इसका कनेक्शन करते हैं। तो एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूं कि यहाँ पे जो ये वाला पॉइंट है तीन पॉइंट हमारा स्पीकर आउटपुट के लिए और ये तीन वाला हमारा ऑडियो इनपुट के लिए और ये तीन जो है हमारा सबवूफर कंट्रोल के लिए और ये हमारा बारह वोल्ट के लिए यहाँ पर आता है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जो ये प्रिंट है ये बारह वोल्ट के लिए आता है। मुझे लगा कि यहाँ पे पाँच वोल्ट के लिए आता है क्योंकि पाँच वोल्ट के लिए डायरेक्ट यहाँ पे खाली छोड़ दिया, तो आप यहाँ से पाँच वोल्ट ले सकते हो, ठीक है। आइए सबसे पहले इसे हम पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन करने वाले हैं। तो मैंने जो पोटेंशियोमीटर का वायर जो कनेक्शन किया था, तो ये जो तीन कलर का वायर है वो मेरा था ऑडियो इनपुट के लिए, ठीक है। ये जो तीन वायर है उसको बीच वाला वायर को हम साइड कर लेंगे और ये जो दो वायर बचा उसको हम यहाँ पे कनेक्शन करेंगे, जहाँ पे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। तो ये जो पिन है हमारा यहाँ पे ये वाला और यहाँ पे, ठीक है, ये दोनों पिन हमारा जो है पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन से आता है, जो कि यहाँ पे ये साउंड को कंट्रोल करके इस दोनों आईसी में देता है। उसके बाद बचा हमारा बीच वाला एक ब्राउन कलर का वायर, ठीक है। तो ये वाला जो हम इस बगल में दो प्रिंट एक साथ आपको दिख रहा है, ये हमारा ग्राउंड है, तो इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो तीन वायर मैंने आपको बताया था, जो कि पोटेंशियोमीटर जो हमारा सब वूफर को कंट्रोल करेगा, उसके लिए मैंने इस वायर में इसको कनेक्शन किया था। तो यहाँ पे हम इसका वायर को कनेक्शन करेंगे इस बोर्ड के साथ। तो ग्रीन वाले वायर को मैंने ग्राउंड में लगाया था, तो इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लूँगा। उसके बाद जो येलो कलर का वायर है उसके जस्ट बीच वाले पिन में डाल देंगे। उसके बाद बचा हमारा ऑरेंज कलर, तो मैं यहाँ पे इसका डाल दूंगा, ठीक है। ये हमारा हो चुका है। तो ये हमारा पोटेंशियोमीटर का है और ये हमारा सबवूफर कंट्रोल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो चुका है। उसके बाद हम इसमें कनेक्शन करेंगे ऑडियो आउटपुट का और पाँच वोल्ट का, ठीक है। तो ऑडियो आउटपुट का मैंने यहाँ पे जो है वायर को कनेक्ट किया था, जो कि मैंने गांठ बांध दिया था, शुरू में ही आपको दिखाया था। यहाँ पे ये इसको मैं खोल लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो दोनों हमारा वायर है, शुरू में मैंने दो सैटेलाइट स्पीकर लगाया था, उसका ये दोनों वायर है। तो दोनों स्पीकर से दो दो वायर हमारा आता है, तो उसी का ये दो दो वायर है। तो इसमें मैं क्या करूँगा, एक स्पीकर का ये दोनों वायर है और एक स्पीकर का ये दोनों वायर है। तो यहाँ पे हम दोनों स्पीकर का एक एक वायर एक साथ में कनेक्ट कर लूँगा।
इसका कनेक्शन हम यहाँ पे करेंगे। ये वाला जो प्रिंट आप देख रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे तो ये वाला जो प्रिंट है हमारा बीच वाला वो हमारा ग्राउंड है, बाकी ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट है। तो एक साथ जो मैंने वायर को कनेक्ट किया था उसको मैं बीच प्रिंट के साथ कनेक्ट कर दूंगा, जो कि हमारा ग्राउंड में चला जाएगा। उसके बाद जो एक येलो कलर का वायर बचा सो मैं इसमें कर दूंगा, और दूसरा हमारा व्हाइट कलर का वायर बचा उसको मैं इसमें कर दूंगा, इसमें कर दूंगा। तो ये हो चुका हमारा स्पीकर का, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑडियो आउटपुट के लिए यहाँ पे आरसीए सॉकेट लगा हुआ है। तो दो पिन जो हमारा ऑडियो इनपुट के लिए और दो हमारा ऑडियो आउटपुट के लिए। तो ऑडियो आउटपुट के जगह पे यहाँ पे वायर हमारा लगा हुआ है तीन कलर का। तो जो हमारा ब्लैक कलर का है वो हमारा ग्राउंड है, बाकी दोनों हमारा जो है लेफ्ट राइट है। तो ब्लैक वाले को हम यहाँ पे ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे, जो कि इस प्रिंट पे यहाँ पे ये ग्राउंड आता है। उसके बाद यहाँ पे जो है जहाँ पे मैंने येलो कलर और व्हाइट वाला का कनेक्शन किया था उसी पे मैं एक एक वायर को कनेक्शन कर दूंगा। तो यहाँ पे इसका प्रिंट यहाँ पे आता है और दूसरे वाले का डायरेक्ट यहीं पे आता है, तो मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन कर दूंगा। तो ये हो चुका हमारा यहाँ पे ऑडियो आउटपुट का, ठीक है। और यहाँ पे ऑडियो इनपुट के लिए मैंने ये वाला वायर को चूज़ किया था, जो कि हमारा ये कलर है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसका जो है ऑडियो इनपुट के जगह पर कनेक्शन कर देता हूँ। यहाँ पे इसका कनेक्शन हो चुका है, ठीक है। आइए मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ एक बार फिर से। तो यहाँ पे देख लीजिए, जो लेफ्ट राइट है उसको मैंने ऊपर वाले पिन पे मैंने कनेक्शन कर दिया है, और जो एक ग्राउंड का वायर बचा उसको मैंने यहाँ पे कर दिया, ठीक है। और एक वायर बचा हमारा ये जो है ब्लू कलर का, वो हमारा एंटीना का है। तो आप इसके साथ जो है एंटीना का वायर यहाँ पे आता है, तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे एक मोटा सा वायर है जो कि ये सब वूफर से आता है, जो मैंने आपको शुरू में बताया था, ये सब वूफर के लिए आता है। तो सब वूफर का आप यहाँ से जो है आप वायर को कनेक्ट कर सकते हो। एक यहाँ पे आता है सब वूफर का, एक यहाँ पे आता है, ठीक है। मैं आपको नज़दीक में दिखाने की कोशिश करूँगा। सब वूफर का जो है एक यहाँ पे होगा, जो कि इस आईसी के चार नंबर पे, और एक ग्राउंड के साथ होगा। और ये इसका जो हम कनेक्शन कर लेते हैं, जो कि हमारा सब वूफर का है। जो माइनस वाला पॉइंट है उसको मैं यहाँ पे ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दूंगा। उसके बाद जो प्लस वाला है उसको मैं इस आईसी के चार नंबर पिन पे डाल दूंगा। तो यहाँ पे सब वूफर वायर का हमारा कनेक्शन हो चुका है। अब जो वायर हमारा बचा है एक ये जो है हमारा एफएम का है। तो एफएम का मैं यहाँ पे एक छोटा सा ब्लू का वायर है, यहाँ पे एक ब्लू वायर आता है जो कि कटा हुआ है, उस, उसके साथ मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा, जो कि एफएम का है। आप इसके जगह पे जो ब्लूटूथ के एंटीना भी कनेक्ट कर सकते हो, जिससे ब्लूटूथ का रेंज थोड़ा बढ़ भी सकता है। तो यहाँ पे मैंने एफएम का वायर को लगा दिया है।
दोस्तों यहाँ पे एक वायर छूट गया है जो कि मेन हमारा पैनल का ही छूट गया है। तो यहाँ पे ये दो वायर अंदर था, तो इसको जो है हम क्या करेंगे कि यहाँ पे दो वायर हमारा आता है, तो एक हमारा येलो जो है प्लस के लिए है और दूसरा जो हमारा ग्रीन है वो हमारा ग्राउंड के लिए जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इस अठहत्तर जीरो पाँच का जो तीन नंबर पिन है, जो मैं आपको यहाँ पे, चूँकि मैं आपको यहाँ पे दिखाया था, ये अठहत्तर जीरो पाँच का तीन नंबर पिन है, उसमें मैं पैनल का जो ये प्लस वाला वायर है जो कि येलो कलर का है उसका कनेक्शन मैं यहाँ पे कर दूंगा। और जो हमारा ग्राउंड वाला वायर है तो यहाँ पे मेन कैपेसिटर जो हमारा फिल्टर के लिए लगा होता है, ये ये कैपेसिटर का ये दो पिन है और एक कैपेसिटर का ये दोनों पिन है, ठीक है। तो यहाँ पे इस कैपेसिटर का जो माइनस वाला पॉइंट है इधर वाला, उस पर हम इसका कनेक्शन करेंगे, जिससे क्या होगा कि हमिंग जो हमारा कम होगा, जो कि ग्राउंड बनता है प्लस और माइनस का जो हमारा कैपेसिटर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे जो है हमारा सप्लाई के लिए ये हमारा कनेक्ट हो चुका है। एक बार हमारा ग्राउंड पे है जो कि इस कैपेसिटर के माइनस वाले पे है। मैं आपको एक बार मैं आपको एक बार अच्छे से समझा देता हूँ कि मैंने इसका वायर जो है कहाँ पे कनेक्शन किया है। जैसे कि ये होम थिएटर का जो पावर सप्लाई होता है तो यहाँ पे प्लस और माइनस एक साथ कनेक्ट होके ग्राउंड तैयार होता है। तो ये जो माइनस वाला है ग्राउंड का, उसी पे इसका कनेक्शन करेंगे जिससे हमारा हमिंग कम हो, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे एक और वायर बचा हुआ है जो कि मैंने यूएसबी के बॉडी पे कनेक्शन किया था, जो कि ग्राउंड का है। तो इसको सिंपली हम क्या करेंगे, जहाँ पे मैंने इस ग्रीन वाले को कनेक्शन किया है वहाँ पे इसको हम कनेक्शन कर देंगे, या सिंपली जो ग्राउंड का वायर आता है वहाँ पे इसका कनेक्शन कर देंगे। तो यहाँ पे ये ग्राउंड का जो है मोटा वाला वायर हो चुका है। सबसे लास्ट वाला काम बचा दोस्तों हमारा यहाँ पे जो है इसका पावर सप्लाई का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पावर सप्लाई आपको दिखा रहा हूँ। तो पावर सप्लाई के लिए यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है और इस ट्रांसफार्मर का ये वाला वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे मेन वायर है, तो इसको मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ सबसे पहले। यहाँ पर मैंने मेन वायर को जो है लगा दिया है। तो यहाँ पे एक ब्लैक है और एक हमारा रेड है। तो रेड का एक वायर हम इस स्विच में कनेक्शन करेंगे। यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है, तो ये जो स्विच है उसमें एक रेड वायर को मैं कनेक्शन कर दूंगा। ये हो चुका है। उसके बाद ट्रांसफार्मर का जो ये दो वायर है उसको एक वायर को मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दूंगा जो कि स्विच से होकर जाएगा, और दूसरे वाले वायर को मैं इस डायरेक्ट ब्लैक वाले के साथ मैं कनेक्शन कर दूंगा।
यहाँ पे ये हो चुका है। उसके बाद ये जो हमारा वायर है इस पर मैं टेप लगा दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे ये हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे ये हो चुका है और लगभग हमारा जो यहाँ पे सभी वायरिंग है हमारा हो चुका है। तो आइए फाइनली हम इसको जो है इस बॉडी में टाइट कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा कनेक्शन इसका बचा हुआ है, तो यहाँ जो पोटेंशियोमीटर में कनेक्टर लगाया था मैंने, तो इसको जो है मैं यहाँ पे लगा दूंगा जहाँ पे इसका ऑडियो आउटपुट होता है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे चार पिन आउटपुट होते हैं, जिसमें एक एंटीना का है और एक एंटीना यहाँ पे भी है, तो इसका वायर यहाँ भी जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एंटीना को छोड़ कर यहाँ पे लगा दूंगा, तो ये हमारा ऑडियो इनपुट का यहाँ पे ये हो जाता है। उसके बाद ये हमारा पोटेंशियोमीटर दो यहाँ पे बचता है, तो दो पोटेंशियोमीटर है। तो इसमें क्या है कि जो तीन पिन वाला है वो हमारा बेस कंट्रोल के लिए, ये हमारा जो है पोटेंशियोमीटर मेन हमारा वॉल्यूम के लिए, ठीक है। तो आइए अब हम इसको जो है इसमें चेक करते हैं। तो चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं और इसको हम चेक करते हैं। तो मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और देख सकते हैं इस पैनल पे हमारा जो है सप्लाई आ चुका है और ये अभी हमारा एफएम मोड पे है। तो आइए इसमें हम सॉन्ग को प्ले करते हैं।
Play by USB drive.
तो यहाँ पे हमारा यूएसबी जो है हमारा चालू हो चुका है। तो यहाँ पे ये दोनों स्पीकर काम कर रहा है हमारा, ठीक है। आइए थोड़ा हम सब वूफर को भी चेक करके आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे जो हमारा सब वूफर लगा हुआ है वो भी बहुत अच्छा से काम कर रहा है।
तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको वायर को कनेक्शन करके दिखाया है। अगर आपको कहीं से प्रॉब्लम लगे तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। और बैक साइड में मैंने आपको कनेक्शन दिखाया था इसका, तो यहाँ पे आप एक स्पीकर भी, दो स्पीकर को जो है आप इसमें आउटपुट के जगह पर ले सकते हो और यहाँ पे इनपुट की जगह पर जो है ऑक्स डाल के यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे इसका जो है हमारा फंक्शन कुछ इस प्रकार से काम करता है और इसका वायरिंग भी दोस्तों हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो इस प्रकार से इसका आप वायरिंग कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।